दिल्ली दे लाल किले दाओ तक जिते बैट के हंकारी मुगल गाजे सिख्खां खलाफ परमान जारी कर देती किमें सिख्खांने हुखाड के सिट दताओ तक किमें सिख्खांने दिल्ली जिती सिखा तो जान बचाऊंदा मुगल बाश्रा के में लाल किला छटके पज्या 355-380 तक 15 बार सिखाने दिली जिती जिडे तक्त फिछे सदियां तो लडाईयां हुंदियां आरियां सी मुगल आवदे सके पर आते पे उनू भी मार दिन दे सी सिख ओ तक्त नू जटके ठोकर मार के चाटाई ती आज जगाल करांगे कि में सिखाने दिली जिती एदा पूरा इतिखास वानुगता जे लाल के लिए दी जितनू आप पूरा संजना दा पनू फड़ा पिछे जाना पेना जाल हैगी यां है अठार मी सदी दी बाब बंदा सेंगं बहादर दी शाहादत वाद सिखान दा काड़ा दोर शुरू हो जन दा करांचों चक्चा के सिखानों मारा जन दा एद दू बाद आउन दा एफर अबदाली अबदाली सिख कोम दी अद्धी तो जादा अबदी नो खतम कर दन दा टाइम लंगदा ज़नदा है नाता सिख मरनों डर देने ते ना ही सिख लरणों डर्देने सिख रून मजबूत होना शुरू हो गई अब दाली वार गीयानों सिखवाने पाजणा पोणियां स्टार्ट करती है सिखवाने आफदियां ग्यारां मिसला मना लियां बाबा बगेल सिंग जी दी मिसल, करोण सिंगिया मिसल दे अंडर ए सारा अंबाला, करनाल, सहारनपुर, अवद तक दे लाके इना दे अंडराओं दे सी जड़े दिली दे निड़े लग दे सी गे दिली सिखा ने 1785 तो लेके 1885 तक फंदना बार जिती है, बाबा बगेल सिंग ने दिली ते पहला हमला 1744 कीता ते दुझा 1745 लाल किला फते करन तो नौ साल पहला उन सिख्खां दी आख दिली तो बाद सीगी लाल किले ते लाल किला ओही जित्वों सिख्खां दे खिलाफ परमान जारी हुन दे रहने सदियां तो पर सिख्ख ए रेश च तले नहीं सीगे मराठे भी दिली ते कब जा करना चौन दे सीगे अंग्रेज भी हुन आवदे पैर पारतच पसारन लागे सीगे बंगाल उडिसा बिहार जितन तो बाद अंग्रेज जान दी निगाह हुन सीगी दिली ते बबबब के इल सिंग सरदार जसा सिंग अलू अलियान अलिक मीटिंग कर देने ते 4 फरबरी 1783 नो कोडियां ते हाथियाना लदी होई 60,000 ते खाल सा फाज दिली ते हमला कर देन दिया सरहांदतों चाल देने 9 मार्च नो सिख पहुंच जान देने दिली ते ओधों तक सरदार जसा सिंग रामगडिया भी अवधी फाज लेके इन दे नाल मिल जान देने उधों दा दिली ता मुगल बादशा सिगा शा आलम दूजा उन जाद पता लगदा है के सिख मेरे किले नो के इरन आरे ने ताउ हो किले नो जान दे सारे दरवाजे बंद करवादा हुण मोटियां मोटियां के लिए दिया कंदां ते दर्वाजे भी सारे बंद उत्ते लगे हो इने सैनिक सिख्खां बास ते के लिए चे दाखल होना एक बड़ी चनौती बन जानदा है बाबा बगे एलसेंग अब दी फाज नू तिन हिस्सियां चे बन जान देने पँच हजार फाज रोक देने मजनू के टले लिए जगा ते ते पच हजार फाज एक दाणा मंडीच रोक की जन दिया जितहें 30 हजार ओना थी फाज रोकी सी गी वो जगानू अज 30 हजारी कोट दे नामना जान जाने जानदा है फुन चनौती सिखां कोल सीगी के अंदर जानदा कोई रा नहीं सीगा बाबाबा के एल सेंग ने दिली दे आले दो आले दे लाग के पहले नहीं जिते होई सीगे सारे पेती सीगे दिली दे हो इस करके उनना नू एथोनियां कमजोरियां दा भी पता सीगा एक खाबरी नो लब्या जानदा है खाबरी फिर दास्दा है के किले दी कांद एथोन यों अंदरों खोख लिया बिल्कुल बारों यहें मजबूत देख रही है ताँ फिर सेख की कर देने एक बड़ा दरखत पड़ देने उन्हों अग्यों तिखा किता जानदा उन्हों बार बार फिर कंद चे मारेया जानदा ते कंद चे एक बड़ी मोरी कर ली जानदी है ओ मोरी नहीं सेख लाल के ले चे दाखल हो जानदेने ओ मोरी फिर बाचों बंद नहीं कीती जानदी हो ते एक गेट बना देता जानदा जिनों अज़ भी मोरी गेट दे नाम नाल जाने हैं जानदा है जे तुसी कदे दिल्ली जाओं आईएस पी टी जड़ा बस्ट आइटा उदे नेडे मोरी गेट एह सिखान दी जे तदी अज़ भी गवाही पर दा है सिखोन दाखल हो जान देने लाल के ले जारा मार्च 1783 नों सिख लाल के ले दे अंदर दाखल हो जान देने दिल्ली दे तख्त ते सिखान दा कबजा हो जान दा है ओही तख्त जिते बैट के मोगल राजिया ने गुरू अरजन देब जी ते गुरू तेग भादर साब नों शहीद करन दे परमान जारी कीते सी ओही तख्त जिते बैठा हंकारी और अंगजेव नित अबदिया फॉजा नों अनादपुर ते हमला कर ली पे जिन्दा सी ओही तख्त जीदिया चालना करके गुरू गोवें सिंग जी दा परवार विच्छड गया ऐसे तख्त ते बैठ के ही बंदा सिंग बहादर ते ओदे चार साला पुत्तर दी शहीदी दे परमान सनाएगे एह हंकारी तख्त अज सिखां दे पेरा हेट सीगा तख्त होने जात ले गया ते गल चल दिया के होने राजा की नू बनाया जावे तब सारे बाबा जसा सिंग अलू अल्या दा नाम लें देने क्योंकि उह बहुत सीनियर सीगे पर एग गुरू दा महान सिख उ तख्त नू एक एक ठोकर मार दें दा के सानू गुरू गोविन सिंग जी ने कले कले सिख नू बादशा बनाया है के एग तख्त सानू की बादशा बना हुगा एभी आफदे आज एक एतिहास सीगा जेडे तख्त पिछे सदियां तो लड़ाईयां हुंदियां आ रही हैं सी मुगल राजे एक तख्त ते बैठान लई आफदे सके परामा ते प्यावनू मार दें दे सी सिखा ने ओ तख्त जित के ही ठुकर मार देती उन्हें एदे बारे कुछ एतिहास कारां दा एभी मत हैगा के सरदार जसा सेंग अलू अलिया उस तक ते बैठे सीगे ते उन्हान नू राजा एलान देता गया सीगा ते हुन जड़ा शा आलम सीगा उन्हुपा जड़ा पञ्या होनिया सी इस गालतों लडता सकता नहीं सीगा सिखाने खिलाफ फिर उन्हें की चाल खिटी उने बेगम समरू सीगी एक बेगम समरू नो सिखा को लपे जया बेगम समरू होन कौन सीगी बेगम समरू एक अंगरेज वपारी सैनक दी करवाली सीगी जो दो हो मर गया उदे का राडा था उने की किता उने मुगला नाल भी बहुत बदिया बनाई रखी ते उने समना बदिया बना के रखी कई लाक्यां ते हो राज कर दी सीगी बाबा बगे एल सेंगे ने उदी जान बचाई सीगी एक बार ओदों तो ही यहो बाबा बगे एल सेंगे नो तरमदा प्रामान दी सीगी बेगम समरून उपे जया गया बाबा बगे एल सेंग कोल संदी करनवार ते दो शर्ताँ हो लेकियों दिया एक ताओं केंदी या विशा आलम जड़ा बादशाए इनू मारे होना दूजा हो केंदी या के इनू ही तक्त ते बेठा रहें दो के तुसी वापस मुड़ जो हुने थे जे कोई होर होंदा ताओं तक्त शर्दा जे तक्त शर्दा भी ताओं हो कहजियां शर्ताँ दे शर्दा हुने थे गुरू दे सेख देखे हो के इनना ने कहजियां शर्ताँ रखियां बाबा बगे एल सेंग वो केंदे कोई गाल नी ठीगा असी नहीं मार दे नो चलो तक्त भी यसी यह नो दे दांगे पर शड़ियां चार शर्दा ने चार शर्दा हुन केडियां सी गियां पहली शर्द होनों ने रखी बी जिनने भी सिखता रम नाल संबंदित स्थान ने जित्धे गुरू साब आये ने जिते शीही दिया होई हैं ने वो सारे सिखाने हवाले कर देते जाने दूजी शर्त रखी के उस्थाना दी निशान दे ही करवा के सिख ओथे अब दे गुरू का उसार निगेते दे कोई रोग तोग न कीती जावे तीसरी शर्त रखी गई के दिल्ली दी कोतवाली सिखाने हवाले कीती जावे ते दिल्ली दा माल बेज के जिन्नी भी चुंगी वसूल कीती जान दिया उदे चो 70.5% हिस्सा सिखानों दता जावे तांके वो पैसे दे गुरुकार उसारे जान ते सिख जड़ियां फोजाने उन्ना दा खर्चा पानी चल सके चौत्ती शर्त रखी गई के जिन्नाच चेर गुरुकार आंदी उसारी पूरी नई हुंदी 4000 फोज नाड़ बाबा बगेल सिंग दिल्ली ची रैन गे सिख खानीक शर्ताँ पहले बोल ची मन निया गई हैं सारीया सरदार जसा सिंग अलू अलिया सरदार जसा संग रामगडिया ते हौर सिख आगू अपनिया होजानाड दिल्ली तौ पंजाब नू आउन दी तैरी करन लगे जन देने पर सरदार जसा सिंग रामगडिया केंदे भी आयनता नहीं जाना वापस केंदे सिखा दा वैरी जड़ा रहा तखत इनो खाड के ना लेके जा मांगे तक किसे टैम ते एशिया दा सब तो ताखत वर तखत रहा जड़ा तखते ताउस दिली जड़ा पटलिया थे ओहो राखती ले आके गुरु साब दे चरना चे हरमंदर साब हरमंदर साब तखत दी सिल अजबी रामगडिया बुंगे चे पईया तुसी देख साग़िया दिली चे गुरु का रबन अना भी कुई सौखा काम नी सी गया जिस अस्थान ते गुरु तेगवादर साब दी शहादत होई जित्थे उनना दे पवित्तर तरदा सस्कार कीता गया बाबा बगेल सेंग ने पराने बज़ुर गलब के उनना स्थाना दी निशान दे ही कराई ते बड़ी रिसर्च तो बाद दिली च सत्गुरु करांदी उसारी करवाई गई गुर्दवारा शीस गंज साब जित्थे गुरु तेगवादर साब नू शहीद कीता गया गुर्दवारा रकाव गंज साब जित्थे पई लखी शाव अंजारे दा कर होंदा से अपने करनों अगल लगा के उनना ने गुरु साब दे पवित्तर तर दा ससकार कीता गुर्दवारा मजनुका टिला जित्थे गुरु नानक देव जी ते गुरु हर गोविन साहब जी दे चारनपे सी गे गुर्दवारा बंगला साहिब जित्थे गुरू हर क्रिशन साहिब जी जैपुर दे एक राजे दे बंगले चरुके ते रोगियां दे रोग दूर की ते गुर्दवारा मुत्पी बाग साहिब जित्थे गुरू हर क्रिशन साहिब जी अन्तिम सस्कार किता गया इस सारे गुरु करानदी उसारी तकरीवन नौ मीन अजपूरी हो जानदी यते नौ मीन ने सिखांदा दिल्ली ते राज रहा सिखांदे राज उत्थोंदे लोग बहुत ज़ादा खोश ते सुखी होगे सीगे सिख्खां दे कोड़े, सड़कां दे आम गस्त करते देखे जाने सीगे जोर लटे रे, कट होगे सीगे ते जिडी चुंगी सिख्खा नू मिल दी सीगी साटे सेंटी परसेंट वो हो पंजाब और तो बाद भी बाबा-बगे इल सिंग नू ना दे काल चलाने तक मिल दी रही जो तो बाबा-बगे इल सिंग दिली तो पंजाब नू वापस होन लगए ता बादशाओ शा आलम सुनिहां पे इज़ा है कि मैं तो नू मिलना है तब बबब गे एल संग केंदे ने के मैं ते नू मिली नी सकदा के तू है बादशा ते नू मिलन वास्ते मैं नू सिर्च कौना पेना ते असीता गुरू गुरांट साथ तो बिना किसी अगे सिर्च का आई नी सकदे दूसरी गल के तेरे दरबार्च तेरे अगे कोई भी सस्तर लेके नहीं आ सकदा ते असी तां सस्तरा तो बिना रही नहीं सकदे तांब बादशा शाह आलम केंदा है के तुसी जिमे मरजी आओ कोई गल नहीं पर थुनू मैं मिलना जरूर है तब बाबा बगेल सेंग पूरे शाही ठाठ बाठ नाल हाथी हुते बैठ के पूरे सस्तर सजाए हुए राजे दे दरबार्च जान देने केंदेने के एक दरबारी हाथी दे अग्य अग्य चल रहा सी ते ओ बोल रहा सी गा के सावदान खालसा जी ओ आ रहे ने सावदान, खालसा जी ओ आ रहे ने ते जो दो बबबब गेल सिंग जी फिर दरवार्च जानतो पहला हाथी तो उतर देने ते कोड़े ते सवार हो जान देने फिर कोड़े सने ही ओ दरवार दे अंदर जान देने बाबाब गील सिंग धरवार देंदर जानदेने त्य बोले सोने हाल दा जकारा वलाओं देने अतिहास्ट ये दरजा के बाड़्चाः शाहा आलम ने अप दे दरवारीयानू जकारे दा जवाब दें लिकिया मुगला दे दरवार्च सिखान दी फते दे जाकारे गूंज रहे सिगे ते बादशान नाल विचार चार्चा करन तो बाद बाबा बगे एल सिंग पंजाब वापस आ जान देने ए सिगा सिखान दा मुगल दिली नू फते करन दा इतिहास वीडियो तो अनू बदिया लगी तो तुसी अनू अगे भी पेश सक देओ थाड़िया वीडियो अब दे बच्चे अनू जरूर देखाया करो ताजो और सेखे ते हास नाल जोड़ सकन तुसी अनू कमेंट करके एभी दास देओ करो तुसी केड़े पिंड़ शेर्च बैट के थाड़ी वीडियो देख रहे हूं तो अनू सपोर्ट करन लगी ते एदन यह होर वीडियो देखन लगी पंजाब से यहां दे फेस्बुक पेज ते यूट्यूब चैनल नू लाइक ते सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं तुसी वाइगरू जी का खालसा वाइगरू जी की फते है